हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। बहुत दिन बाद आज मैं वीडियो के माध्यम से आपके सामने हूँ। एक्चुअली दोस्तों हमारी पढ़ाई चल रही है और मई में मेरा एग्ज़ाम है, तो मैंने इसलिए थोड़े दिन के लिए वीडियो बनाने का ब्रेक लिया था जिससे पढ़ाई अच्छी हो सके। लेकिन इस बीच बहुत दिनों से मैं वीडियो मिस कर रहा था, तो मैंने सोचा एक वीडियो हो ही जाए, रूम के अंदर का ही वीडियो हो जाए। दोस्तों जैसा कि आप सब जानते हैं, स्टूडेंट लाइफ में जो है पार्टियाँ बहुत कम ही होती हैं, और अगर पार्टी होती भी है तो पनीर कोई बना लेता है या छोले बना लेता है या राजमा बना लेता है, तो यही दोस्तों के बीच पार्टी हो जाती है। तो आज हम दोस्तों ने भी पनीर बनाने का निर्णय लिया है और शाम को पनीर बनेगी। हमारे जो है सूरज भाई एक स्पेशल पनीर स्पेशलिस्ट हैं पनीर के, वो आएंगे और पनीर बनाएंगे और पनीर और रोटी जो है हम लोग बनाएंगे और फिर खाएंगे। बस यही इतनी सी पार्टी होगी। तो मैं आपके साथ यह वीडियो शेयर करूंगा, थोड़ा बहुत एंजॉय होगा, फन होगा, आपको अच्छा भी लगेगा और मुझे भी अच्छा लगेगा। बहुत दिन बाद मैं जो वीडियो बना रहा हूं, इसलिए चलिए मैं इस वीडियो को शुरू करता हूं और जो है आप लास्ट तक देखिए और सपोर्ट दीजिए।
दोस्तों ये देखिए, हमारे पास कोई मिक्सर वगैरह नहीं है। हमने नॉर्मली प्याज क्रश कर लिया और पनीर जो लाए थे बाहर से ख़रीद के काट करके रख लिया, मटर छील कर रख लिया है और टमाटर भी क्रश करके रख लिया है। सब कुछ तैयार है। यहाँ पर लहसुन, मिर्च और अदरक का पेस्ट तैयार है। और ये स्पेशल मसाला हम लोग बनवा के लाए थे, इसमें अच्छे से स्पेशल मसाला आप कुछ भी कहिए पनीर का तो बना देता है। और फिर हम लोग अब गैस ऑन करके अब तेल चढ़ा दे रहे हैं। दोस्तों हम ये पनीर बनाना नहीं सिखा रहे हैं, आप लोग तो अच्छे से पनीर बनाना जानते होंगे। बस हम लोग अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रहे हैं कि कैसे हमने पनीर बनाई और पार्टी की। तो आप इस वीडियो को लाइटली लीजिए, एंजॉय के बेसिस पे, ना कि कुकिंग के बेसिस पे। देखिए हम लोग मसाला वगैरह स्पेशल डाल दे रहे हैं, तेज़ पत्ता वगैरह। और यह जो है देखिए प्याज अब सूरज भाई डाल दे रहे हैं, ये पनीर के स्पेशलिस्ट हैं इसलिए जो है इनको बुलाया गया है। दोस्तों आज मैं सिर्फ कैमरा होल्ड का काम कर रहा हूँ, वैसे मैं भी खाना बनाता हूँ, लेकिन आज मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ।
स्पेशलिस्ट आ चुके हैं, ये रहे। ये भाई साहब इतना तेज़ रोटी बनाते हैं कि रोटी खाने वाला भी इनसे जो है कंपटीशन नहीं कर सकता।
हम्म। हम्म।
क्या भाई?
एग्जैक्टली।
तो दोस्तों लगभग हमारी प्याज जो है पक चुकी है ऑयल में और इसको चलाते जा रहे थे। तब तक हम लोग हंसी मजाक करते हुए अपना जो है टाइम स्पेंड कर रहे हैं।
पार्टी हो रही है, पार्टी तो बहाना है जी। मेन उद्देश्य होता है हमारा मिलना।
जो कि कभी कभार होता है।
आज जो भी कवर कवर होता है।
ये देखिए सूरज भाई, इन्हीं को हम लोग पनीर स्पेशलिस्ट बोलते हैं, काफ़ी अच्छी पनीर बनाते हैं। उसके बाद हमने 8 टमाटर भी जो क्रश करके रखा था वो डाल दिया, मटर वगैरह डाल दिया है।
तो सूरज भाई जैसे भी पनीर बनाते हैं वैसे वो अपना फॉलो कर रहे हैं। और ये स्पेशल मसाला जो हम लोग बनवा के बाहर से ले आए थे इसको तैयार कर रहे हैं और इसका भी यूज अच्छे से होगा तभी टेस्ट आएगा, उनका कहना है।
और हाँ दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपको ट्रैवलिंग ब्लॉग्स देखने का शौक़ है तो आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों एग्ज़ाम की वजह से अभी मैं ट्रैवल ब्लॉग्स नहीं बना पा रहा हूँ, इसलिए यह रूम का एक मिनी ब्लॉग आपको दिखा दे रहा हूँ। और आने वाले दिनों में जो है मैं ज़रूर ट्रैवल ब्लॉग्स दिखाऊंगा, जिससे आपको बहुत सारा एंजॉयमेंट मिलेगा।
दोस्तों हमारी पनीर उधर तैयार हो रही थी और हम बात करने में लग गए। तब तक हमारे रोटी स्पेशलिस्ट भाई साहब को देखा मैंने कि ये बहुत सारी रोटियां सेक चुके हैं, लगभग हमारे खाने भर की। देखिए कितना तेज़ रोटी सेकते हैं, इसीलिए मैंने इनको कहा था कि बहुत तेज़ रोटी सेकते हैं। और ज़्यादा गोल तो नहीं बनती इनकी रोटियां, लेकिन फिर भी ठीक होती है, पकती है अच्छे से, तो खाने के लिए वही सही है। और चलिए अब आपको दिखाते हैं, हमारी पनीर भी बन चुकी है दोस्तों। इसके ऊपर से हरी धनिया काट कर मिला देते हैं, जिससे इसका स्वाद और जो है या इसकी महक भी बहुत अच्छी हो जाएगी। और हरी धनिया वैसे भी खाना अच्छा होता है, तो हम लोग हरी धनिया ऊपर से डाल दिए हैं, जिससे इसका कलर भी बेहतरीन दिखने लगेगा। और हमारी पनीर बनकर तैयार है और हम चलते हैं अब इसको स्टार्ट करते हैं। दोस्तों ये देखिए हमने सलाद में खीरा भी काट लिया है और सभी के लिए पनीर भी निकाल दिया है। और हंसी मजाक होते हुए, क्योंकि दोस्तों प्रिपरेशन की जर्नी आपकी बहुत ज़्यादा लंबी होती है, तो डिप्रेशन वगैरह से बचने के लिए हंसी मजाक होते रहना चाहिए, इसलिए बीच में या छोटी पार्टियां ज़रूर होनी चाहिए।
यहाँ पे जो है हम लोग की पनीर निकल गई है, रोटी निकल गई है, चावल हम लोग ने नहीं बनाया है, और साथ में जो है खीरा है
ये हमारे सूरज भाई हैं और शिवम भाई तो जानते ही होंगे आप, मेरा नाम शशांक है।
ना।
हाँ रोटी तो मैं बनाता ही हूँ, भाई बनाएगा।
हाँ चलिए अब खा के देखते हैं कैसा लगता है, क्योंकि जो है देख के ही अच्छा लग रहा है, काफ़ी टेस्टी बनी होगी। तो चलिए अब यहीं पे वीडियो ख़त्म करते हैं और खाने का एंजॉय करते हैं।
क्या आप गजब।